आशा करते हैं दोस्तों आप सभी लोगों की सारी एप्लीकेशन प्रोसेस पूरी हो गई होगी और आपका वीज़ा आ गया होगा। कुछ ही चंद दिनों में आप अपने France के लिए निकलने वाले होंगे और आपके दिमाग में क्वेश्चन आता होगा कि भाई हम क्या क्या चीज़ लेकर जाएं, क्या क्या आइटम रखें, क्या क्या ना रखें, हमारा France में क्या मिलेगा। तो आज की वीडियो स्पेसिफिकली आपके लिए होने वाली है कि भाई हम क्या क्या चीज़ रखें और क्या ना रखें। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं स्पेक्स की। स्पेक्स दोस्तों यहाँ पर बहुत महंगे मिलते हैं, तो आप एक एक्स्ट्रा पेयर अपना ज़रूर रखें। और जो भी हमारे व्यूअर्स भाई बंधु लेंसेज वगैरह लगाते हैं तो लेंसेज का एक्स्ट्रा पेयर ज़रूर खरीद के लाएं और अपनी फ्लूइड वगैरह जो भी उसको स्टोरेज वगैरह करने में आप जो भी यूज़ करते हैं वो ज़रूर ले लें, क्योंकि यहाँ पे वो नहीं मिलती है और मिलेगी तो बहुत ढूंढने के बाद और बहुत महंगी मिलेगी। तो अब चलते हैं दूसरे आइटम की तरफ।
तो दोस्तों बाहर आके सबसे मेन चीज़ है खाना, और खाना यहाँ का आपको पचेगा नहीं। तो क्योंकि दोस्तों खाना आपको पचेगा नहीं तो आपको बनाना पड़ेगा वो खुद ही, और खुद बनाने के लिए दोस्तों आपको चाहिए होंगे भांडे बर्तन। तो उनमें से सबसे इम्पॉर्टेंट है प्रेशर कुकर। और यहाँ पे भी मैं वैसे अपने दोस्त के साथ एक बारी कुकर शॉपिंग के लिए गया, लेकिन वो 10 से चौदह हज़ार के बीच थे। तो जो कुकर 2500 से 3500 के बीच आपको इंडिया में मिल जाएगा उस पर चौदह हज़ार रुपये क्यों खर्चने। तो हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप एक प्रेशर कुकर ज़रूर इंडिया से लेके आएँ, और साथ ही साथ इसके एक ये वॉशल आप ख़रीद के लाएँ, ताकि कई बार ये ख़राब हो जाती है तो आप ये चेंज कर सकें। साथ ही साथ एक और चीज़ इसमें होती है, इसको वॉल कहते हैं, तो ये भी आप एक्स्ट्रा इंडिया से ख़रीद के लाएँ कि इन केस कभी आपका प्रेशर कुकर ख़राब हो जाए तो आप उसको खुद रिपेयर कर सकें।
तो दोस्तों अब आ जाते हैं हम नए आइटम पे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट आइटम है आपका, चकला और बेलन। तो इसके बिना आपकी रोटी बन नहीं पाएगी, पराठे भी नहीं बन पाएंगे, तो आप इसको ज़रूर यहाँ पे रख लीजिए क्योंकि ये यहाँ पे आपको मिलेगा ही नहीं। आगे चलते हैं।
तो ये ज़रूर याद रखें दोस्तों कि जो भी आप अपने बर्तन लाएंगे वो इंडक्शन बेस वाले हों, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर जो भी हमारे यहाँ चूल्हा बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे चूल्हे नहीं है, यहाँ पे वही इंडक्शन बेस आपको मिलता है। और अगर आपको रोटी बनानी है तो एक चिमटा भी साथ में लेके आए, यहाँ चिमटा मिल ज़रूर जाएगा पर वो प्लास्टिक वाला मिलेगा, आपको फील नहीं आनी है वो वाली। कड़छी भी सबसे मेन इंपॉर्टेंट है। कड़छी हमारे को ये स्टील वाली कड़छी के जब तो टन टन की आवाज़ नहीं आती तब तक मज़ा नहीं आता है, यहाँ पे आपको ये प्लास्टिक वाली मिलेगी। और वैसे ही सारे बेसिक्स जैसे कि थाली, चम्मच और ग्लास, ये सारे आप वहीं से उठा के लाएं। हालांकि ये भी चीज़ आपको बता दें कि आप अपने लीज़र के साथ चेक कर लें, मैक्सिमम इक्विपमेंट, थाली, ग्लास, चम्मच सब कुछ आपको यहाँ मिल जाएगा, लेकिन आप अपना भी इमरजेंसी के लिए एक सेट लेके आ सकते हैं।
आगे चलते हैं दोस्तों कि आपको मसाले क्या क्या लेकर आने हैं। तो सबसे पहले आप याद रखिए कि एक एक किलो के करीब आप मिर्च, हल्दी और एक आपका आटा ज़रूर लेकर आएँ और जीरा भी आप 500 ग्राम के करीब लेकर आएँ, क्योंकि यहाँ पर मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है। आटा आपको आराम से मिल जाएगा। आटा एक किलो हम इसलिए लाते हैं कि भाई आपको यहाँ पर आके एकदम से रोटी बनानी पड़ेगी। भाई बंधु जो चावल नहीं खाना चाहते एकदम से, वो एक किलो आटे से अपना कर सकते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे पाकिस्तानी स्टोर, आपके एशियन स्टोर, आपके इंडियन स्टोर्स हैं, वहाँ पर जाकर आप अपनी शॉपिंग कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, आपके मसाले देख सकते हैं आप, हमारे पास सारी इंडियन ब्रांड्स हैं। पूरे पाँच पाँच पैकेट लाए थे हम सारे मसालों के, तो हमारा एक साल से ऊपर इसमें निकल चुका है। इससे आगे चलते हैं दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि भाई हम गुड़ भी रखते हैं अपने पास, जैगरी। इसके साथ साथ दोस्तों आप एक किलो करीब घी लेकर आएँ। बाकी हमारे भाई बंधु जो भी आप यहाँ पर आएँगे, आप अपना बटर से घी निकाल सकते हैं। हम भी वही करते हैं, वो चीपेस्ट सोर्स है और अपना आराम से मिल जाता है हमको। इससे अलावा देखें दोस्तों तो आप अपना छोटा सा अचार का एक डब्बा ले आएँ, क्योंकि यहाँ पर आपको अचार मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। एशियन स्टोर्स पर मिल जाएगा भाई, चटनी वगैरह मिल जाएगी। बाकी आप मिक्स अचार ज़रूर लेकर आएँ, आप देख सकते हैं अपने हिसाब से। और अब हम आगे चलते हैं।
तो अगली दोस्तों one of the most important चीज़ है ये एक्सटेंशन बोर्ड। ये हमने डीआईवाई किया था। तो आप जैसा आप देख सकते हैं ये एक रेगुलर बोर्ड है, इसमें रेगुलर स्विचेस लगे हुए हैं। हमने एक एक्सटर्नल तार ली, काफ़ी लंबी, काफ़ी लंबी लेंथ की। ये अगर आप देखें काफ़ी मोटी दिख रही होगी, ये 2.5 पॉइंट mm की है। तो हम ये आपको सजेस्ट इसलिए करेंगे ताकि अगर आप प्रेस वगैरह भी करें तो आपका ये जले नहीं। तो इससे आपका ये लोड भी काफ़ी ले लेगा और आपके बहुत हैंडी आएगा, क्योंकि आपके पास बहुत सारे ऐसे स्विचेज़ होंगे जो आप इंडिया से लाए हैं और वो आपके अप्लाइंसेस के स्विचेज़ इंडियन होंगे, तो फिर ये उस केस में बहुत काम आने वाला है। और इसमें हमने दोस्तों एंड में ये अटैच किया है, ये हमने यहाँ पे लोकल किसी मार्केट से ले लिया था, आप एक बार चेक कर सकते हैं। ये टू पिन वाला यहाँ पे यूज़ होता है सॉकेट। और कॉलेजेस वगैरह के लिए आप या तो ये ले सकते हैं, और अगर आपके पास ज़्यादा पैसा आ रहा है तो आप ये ख़रीद सकते हैं। ये यूनिवर्सल ट्रैवल अडेप्टर होता है जिसमें आप ऐसे खोल सकते हैं। तो ये Europe वाला इसमें ऑप्शंस है और इसमें और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मान लीजिए आपकी इंटर्नशिप यूएस से लग गई या कहीं और लग गई तो आपको कुछ और एक्स्ट्रा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं होगी, यही काम आ जाएगा।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम ट्रिमर यूज़ कर रहे हैं और ये यहाँ पे बहुत ही महंगा है, 100 यूरो 150 यूरो तक आता है। तो आप अपना ट्रिमर ज़रूर लेकर आएँ और अपनी ग्रूमिंग किट ज़रूर लेना याद रखें। यहाँ पर आपका उस तरह हो गया, उसमें कह सकते हैं आपके ब्लेड्स, आपकी कैंची, और उसके बाद आ जाता है दोस्तों आपका फेस वॉश। तो फेस वॉश लाना ज़रूर अपने अपने हिसाब से ध्यान रखें। इसके बाद चलते हैं दोस्तों, जो बंदे अपना छोटा मोटा काम करते हैं अपना भाई कि भाई अपना कपड़े वपड़े धो लिए कभी, तो अपना एक ब्रश और एक उसकी टिक्की, ये रिन की हम इंडिया से ही लाए थे और हमारे पास इसके कम से कम 10 या 12 और पड़े हैं। तो हम इतनी कैरी करी थी कि भाई कपड़े वपड़े धोने लगे। और ये यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, यहाँ पर लिक्विड यूज होता है, तो आप उसी हिसाब से देख लीजिएगा और आगे अपने ले आइएगा।
तो यही नहीं दोस्तों, अपना तौलिया, मंजन, तेल, नील कटर इत्यादि भी साथ में लेके आए, क्योंकि आप जैसे यहाँ पे पहुँचेंगे हो सकता है आपको ये चीज़ें ना मिले। मैंने ये भी अपने दोस्त से सुना कि यहाँ पे तौलिया अप टू 35 यूरोस, 35 यूरो तक भी जा सकता है। इसलिए बचें, 400-500 यूरो का टावल अपने इंडिया से लाएं और सुखी रहें।
बात करते हैं दोस्तों आपके जूते और कपड़ों के बारे में। तो याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे आप कैजुअल कपड़े ज़्यादा भर के मत लाइएगा, क्योंकि यहाँ पर कपड़े सस्ते मिल जाते हैं। ब्लैक फ्राइडे सेल भी आपके सितंबर के बाद आ जाती है, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद चलते हैं दोस्तों आपके फॉर्मल्स कपड़ों के बारे में। आप टाई, एक फॉर्मल सूट जरूर अपने साथ लेके चलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको इंटरव्यू वगैरह में भी जाना पड़ेगा भाई, अपनी यूनिवर्सिटी के इंटरव्यू में जाना पड़ेगा, या बहुत सारी चीज़ें आपके साथों साथ चलती रहेंगी। तो बहुत ही ज़्यादा महंगा सूट वगैरह बनता है यहाँ पे, स्टिचिंग वगैरह दो सौ ढाई सौ यूरो तक जाती है, लाइएगा ज़रूर। इसके बाद चलते हैं आपके दोस्तों जैकेट आप एक भारी सी रख लीजिएगा, बाकी शॉपिंग आप आराम से कर लीजिएगा। सेल बहुत चलती है यहाँ पे, सस्ती भी मिल जाती है, 25-30 यूरो। ये मैंने यहाँ पर 20 यूरो की ली थी, तो इतनी महंगी नहीं है। और इसके बाद दोस्तों एक मफलर माता जी के हाथ का बना हुआ हो तो क्या ही गर्मी की बात रहेगी। इसके बाद हम आगे चलते हैं अब।
तो दोस्तों कुछ और चीज़ें बता देते हैं आपको जो आपको लानी ज़रूर याद रखनी है। उनमें से सबसे पहला ये दोस्तों थर्मल। जिस टाइम मैं यहाँ पे आ रहा था तो काफ़ी ढूंढने के बाद मेरे को ये मिला, इट्स बाय जॉकी। तो आपको बता देते हैं this video is not sponsored by Jockey, हम उनको स्पॉन्सर बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर जॉकी हमें स्पॉन्सर करना चाहता है तो email us at desi in France vlogs at the rate Gmail dot com. लेकिन मजाक से हटके दोस्तों, ये काफ़ी गर्म थर्मल है और आपको ये माइनस फाइव डिग्री तक ऊष्मा प्रोवाइड करता है, गर्मी प्रोवाइड करता है। आप इसको लेके आ सकते हैं अपने साथ, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ये डाल लेते हैं अपने बैग में। नेक्स्ट एक माइनर सा ब्लैंकेट भी लेके आएंगे अपने साथ, क्योंकि यूजुअली तो ऐसा होगा कि आपको आपका जो लीजर होगा वो प्रोवाइड करेगा बेडिंग्स वगैरह, लेकिन ऑन द सेफ साइड रहने के लिए एक माइनर ब्लैंकेट लेके आएँ। और साथ ही साथ आप एक बेडशीट भी अपने साथ कैरी करें। डबल बेडशीट लाना याद रखिएगा दोस्तों, सिंगल बेडशीट नहीं चलेगी। यहाँ के बेड साइज़ भी अलग अलग से ही हैं, कोई क्वीन साइज़, किंग साइज़, महाराजा साइज़, पता नहीं क्या क्या साइज़ है, आई डोंट नो। लेकिन आप एक डबल बेडशीट ज़रूर लाएं और वो यूज़ कर सकते हैं आप अपने हिसाब से, हालांकि आपको यहाँ के हिसाब से लेनी पड़ेगी। इसके बाद दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट एक्सेसरी जो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूँगा लेनी, वो है आ, ये वेइंग मशीन। तो ये मैंने ली थी इंडिया में, इलेक्ट्रिक है ये, और लिंक डाल देंगे हम डिस्क्रिप्शन में अगर आपको चाहिए होगा। अगेन नॉट स्पॉन्सर्ड, कंपनी हमें स्पॉन्सर करना चाहती है तो ईमेल करें। This is by Go Trippin by the way.
तो इसकी प्रोसेस काफ़ी सिंपल है, कैमरामैन नज़दीक आए तो आप इसमें ऐसे डाल सकते हैं और बस ऐसे आपको लगाना है। ये बता देगा कि चार, साढ़े चार किलो के आसपास इसका वज़न है। तो बहुत ही हैंडी आएगा आपके ये वाला इक्विपमेंट, क्योंकि जब आप यहाँ को भी आ रहे होंगे आपको एक स्पेसिफाइड लगेज कैपेसिटी मिलेगी, तो ताकि आप एक्स्ट्रा ना पे करें एयरपोर्ट पे आ, आने वक्त। और हो सकता है जब आप वापस भी जाएंगे आपके रिश्तेदार, आपके घर वाले आपसे गिफ्ट्स वगैरह मंगाते हैं, तो क्योंकि आपका लगेज ओवरवेट ना हो जाए उसके लिए बहुत काम आता है। एक और चीज़ दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि आप फॉर्मल शूज़ ज़रूर लाएँ, और क्योंकि मैंने यहाँ पे काफ़ी रेट्स वगैरह चेक करे तो तीस यूरो, चालीस, पचास यूरो उसके लगभग रहता है और काफ़ी expensive हो जाता है, तो इसलिए इंडिया से ही लाना रिकमेंडेड है। और क्योंकि फॉर्मल शूज़ ला रहे हो तो ब्रश और चेरी पॉलिश ये भी लाना ज़रूर याद रखें इंडिया से। जाना नहीं दोस्तों, एक और चीज़ मुझे याद आ गई है इस टाइम, जब आपका दिवाली होगी, होली होगी, आपका मन करेगा कि आप अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट करें, तो उस दौरान अगर आप वही जैकेट वैकेट पहन के बैठे तो अब मज़ा सा नहीं आता। तो आप इंडिया से अपने देसी एथनिक वेयर भी लाएं ज़रूर साथ में, ताकि हम सेलिब्रेट कर सकें। हो सकता है हम भी आपको मिले किसी फेस्ट में और हम साथ एक कम्युनिटी की तरह सेलिब्रेट कर पाएँ।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे हाथ में अभी पैसा ही पैसा है, और ये पैसा आपका इसलिए नहीं है कि आप यहाँ पे आके उड़ा दें। आप जैसे ही यहाँ पर आएंगे और बैंक में अकाउंट खुलवाने जाएंगे तो वो आपका कम से कम 15 से 20 दिन ले लेगा आपके एड्रेस पे कार्ड पहुँचाने के लिए, और वो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग टाइम टेकिंग प्रोसेस है। तो आप उसको थोड़ा ध्यान रखिएगा और कैश कम से कम 1000 से 2000 यूरो लाइएगा और बिल ज़रूर लेकर आइएगा, क्योंकि भाई आपको कोई एयरपोर्ट अथॉरिटी वगैरह पूछने लगे तो उसके लिए आप सेफर साइड ऑप्शन ले सकते हैं। बात करते हैं अब दोस्तों हम फॉरेक्स कार्ड के बारे में कि हम यहाँ पर ट्रांजेक्शन जो करते हैं वो कौन-कौन से अच्छे रहते हैं। सारे ही फॉरेक्स कार्ड अच्छे हैं। अवॉइड करिए थोड़ा यूज़ करने के डेबिट कार्ड को, क्योंकि अब 20% गवर्नमेंट ने एक्स्ट्रा चार्जेस लगा दिए हैं, तो 20% अगर आप दे रहे हैं तो वो आपको और कॉस्टली पड़ जाएगा। H D F C, I C I C I, आपका नियो ग्लोबल कार्ड, अगर आप ये सारे ऑप्शंस कंसिडर कर रहे हैं सारे की सारे चल जाएंगे। बाकी हम आपको सजेस्ट करें तो आप नियो ग्लोबल कार्ड के साथ एक अपना फॉल बैक ऑप्शन में एक एक्स्ट्रा फॉरेक्स कार्ड लाएं, क्योंकि हमने कई बार देखा है कि भाई उनकी साइट मेंटेनेंस पे जाती रहती है और हमारे बहुत सारे दोस्तों का एक्सपीरियंस काफ़ी ख़राब भी रहा है कि भाई जब रीलोड करना होता पैसा नहीं हो रहा है रीलोड, तो बहुत दिक्कत होती है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, कैश 2000 यूरो के करीब लेकर आइए, 1000 से 2000, और कार्ड लेकर आइएगा।
तो दोस्तों अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन की जो आपको अपने साथ लानी होगी। तो ये ज़रूर याद रखिएगा कि अपना Birthcertificate translated और apostile उसको करवा के ज़रूर याद रखें लाना, क्योंकि वो यूज़ होगा आपके CAF के लिए। तो CAF जैसा कि आप जानते हैं एक हाउसिंग अलाउंस है जो आपको मिलता है, तो कुछ परसेंट आपका जो रेंट है वो रीइम्बर्स कर देती है यहाँ की सरकार। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है उसके लिए, और सिर्फ उसी के लिए नहीं, आगे चल के जब आप अपना वीज़ा रिन्यू कराएंगे एक डेढ़ साल के बाद, तो तब भी आपसे ये डॉक्यूमेंट मांगा जा सकता है। तो ये डॉक्यूमेंट लाना ज़रूर याद रखें। साथ ही साथ अपने सारे के सारे ओरिजिनल documents यहाँ पे लाएं, क्योंकि पता नहीं लगता है आपको कभी क्या ज़रूरत पड़ सकती है। मान लीजिए आपकी इंटर्नशिप वगैरह होगी और आपको इंडिया जाने का टाइम नहीं लगा, तो आपके जो जितनी भी सारी डॉक्यूमेंटेशन है वो आपके पास एट अ टाइम यहाँ पे प्रेजेंट होनी चाहिए। दूसरी चीज़ इसके साथ ये और बताना चाहूँगा दोस्तों, एक हैक किस्म की है जो मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ आने से पहले प्लीज़ एक बारी अपने जितने भी सारे ओरिजिनल Official documents हैं उनकी कलर्ड फ़ोटोकॉपी करवा के, उनको लैमिनेट वगैरह करवा के एक कॉपी इंडिया में भी छोड़ के आएँ, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर मान लीजिए आपका कहीं लगेज चोरी हो गया या कहीं आपके documents डैमेज हो गए, चोरी हो गए, तो एक कॉपी आपके पास इंडिया में फॉल बैक ऑप्शन की तरह ज़रूर रहेगी। क्योंकि हम डॉक्यूमेंटेशन की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो एक और चीज़ आपको ये बता दूं कि जब आप यहाँ पे आते हैं तो हमारे इंडिया की तरह नहीं कि आपको साठ सत्तर रुपये में एक कॉपी मिल गई और उस पर आप नोट्स वगैरह बनाते रहें। आपको हम एक चीज़ सजेस्ट करेंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे नोटबुक्स वगैरह चार से पाँच यूरो, कई बार ये साढ़े तीन या छः यूरो की भी हो सकती है। तो हमने एक चीप ऑप्शन ढूंढा है उसके लिए। आपको सबसे पहली रिक्वायरमेंट होगी ये पिंचर। ये पिंच करके आप छेद कर सकते हैं नॉर्मल ए फोर शीट्स में। तो आप ये ए फोर शीट्स ख़रीद सकते हैं और ऐसी फ़ाइल यूटिलाइज़ कर दें तो आपको ये बहुत ही चीप पड़ेगा यहाँ पे। तो ये एक हैक है जो आपको एक ऑलरेडी फ्रेंच स्टूडेंट बता रहे हैं हमारी ओर से। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों कि आपको अपने प्रोग्राम के अनुसार आपको कैलकुलेटर की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो मान लीजिए आप फाइनेंस साइड में हैं या आप मान लीजिए साइंटिफिक स्टडी करने के लिए आ रहे हैं, तो कैलकुलेटर भी वहाँ से कैरी कीजिए। यूँ यूँ मत सोचिएगा कि मैं France जा रहा हूँ तो वहाँ पे मेरे को कुछ ज़्यादा ही एडवांस्ड कोई टेक्नोलॉजी मिलेगी और सस्ते दाम पे मिलेगी। ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको बहुत महंगा मिलने वाली है ये सारी चीज़ें, जो कि यूजुअली आपको हज़ार छः सौ के आसपास इंडिया में मिल जाएगी। यहाँ पे आपको उसी चीज़ के लिए डबल हो सकता है, ट्रिपल प्राइस भी पे करना पड़े। तो ये सारी चीज़ें भी ज़रूर कैरी करें। तो एक और चीज़ दोस्तों जो हम आपको अभी कह रहे थे कि आप अपना डॉक्यूमेंट जो कि Birthcertificate है उसको ट्रांसलेट करवा के लाएँ, आप उसको फ्रेंच में ट्रांसलेट करवाइए। तो कुछ लोगों की क्वेरी होती है कि क्या इंडिया का translated document into French काम करेगा यहाँ पे, क्या यहाँ की अथॉरिटीज़ उसको एक्सेप्ट करेंगी। तो बिल्कुल दोस्तों, अगर आप उसको campus france की किसी भी कैंपस से इंडिया में अगर आप उसको ट्रांसलेट करवाते हैं वो यहाँ पे अप्रूव होता है। हमारा खुद का हुआ है, हमने अपनी फ़ाइल CAF की उसी के साथ अप्रूव करवाई है। तो चिंता ना करें, आप अपनी ट्रांसलेशन इंडिया में किसी भी campus France ऑफिस से करवा सकते हैं।
याद रखिएगा दोस्तों, छतरी लाना ना भूलें, छतरी बहुत ही ज़रूरी है। विदेश आ रहे हैं बीस यूरो की छतरी पड़ेगी, तीस यूरो तक भी पड़ जाती है और कई बार तो जेबों में भी कैरी करनी पड़ जाती है। तो याद रखिएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, आपका इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस। बहुत से बंदे यहाँ पर आते हैं और कहते हैं कि भाई हमें गाड़ी चलाने का शौक है और हम चला नहीं पा रहे हैं। जाइए अपने आरटीओ में, इंटरनेशनल में कन्वर्ट करवाइए और आइए उसको लेकर। छोटी छोटी चीज़ों की दोस्तों अब हम आपको एक लिस्ट बता रहे हैं कि आप रख लीजिएगा। सबसे पहला हो गया आपका इनो। इनो ज़रूर लेके आइएगा अपना, छोले भटूरे वगैरह बनाने पड़ जाते हैं तो भटूरों में डालने में काम आएगा। उसके बाद दोस्तों आपका एक स्क्रू ड्राइवर, स्क्रू ड्राइवर एक रख लीजिएगा, छोटी छोटी चीज़ों में काम आ जाएगा। फेविक्विक, बहुत सी चीज़ें हम दोनों ने भी तोड़ी हैं इस घर में, तो हम छोटी छोटी चीज़ें तोड़ देते हैं, उनको जोड़ देते हैं उससे, तो वो लाना ज़रूर याद रखिएगा। इसके बाद दोस्तों बहुत से बंदे यहाँ पे फिटनेस का बहुत एंथुजियास्ट आते हैं कि भाई जिम जाना है, और जिम जाना है तो बहुत सी चीज़ें हम भूल जाते हैं जो हम इंडिया से कैरी कर सकते हैं। सबसे पहला हो गया आपका डेडलिफ्ट बेल्ट, नहीं मिलेगी आपको यहाँ पर, बहुत ढूंढी मैंने नहीं मिली, फिर ऑनलाइन इंडिया से ही एक लड़के के साथ मंगाई है मैंने। उसके बाद आ गया आपका दोस्तों डेडलिफ्ट स्ट्रैप्स, वो मंगानी जरूर याद रखिएगा, यहाँ पर मिलती हैं पर इतनी अच्छी नहीं मिलेगी जितनी हमारी इंडिया में ढूंढ सकते हैं आप। बीस बीस यूरो तक की मिलती हैं, कोई फ़ायदा नहीं है लेने का। आगे चलते हैं दोस्तों, हम थोड़ा सा और देख लेते हैं आपका स्क्रीन गार्ड। स्क्रीन गार्ड बहुत महंगे हैं दोस्तों, पूरी किटी लेकर आइएगा, छोटे से अपने उसके वाइपर्स वगैरह खुद ही जोड़ सकते हैं। कई बार हाथ से फ़ोन गिर जाता है तो उससे भी आप अपना कर सकते हैं। हमारे यहाँ नब्बे रुपये का आता है, यहाँ पंद्रह यूरो, पाँच यूरो, दस यूरो ऐसे ऐसे आएंगे, और वो भी ऐसा नहीं आएगा कि बढ़िया आएगा, नॉर्मल आएगा आपका, तो उस चीज़ को थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा। इसी के साथ दोस्तों
France से संवाददाता हाजिर हो चुके हैं एक और चीज़ बताने के लिए जो हम <laughs> बताना चाह रहे हैं। आप अगर सोच रहे हैं कि आप कीबोर्ड France में आके ख़रीदेंगे तो एक गलती ये आपके लिए हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे जो कीबोर्ड मिलते हैं वो ए ज़ेड टी मिलते हैं, मतलब A Z E R T उसमें लिखा रहेगा क्यू आर टी के बजाय बगैर। तो मैंने एक बार यूज़ किया था, मेरे को बड़ी दिक्कत आई। अगर आपको नहीं आएगी तो यहाँ आके ले लेना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इंडिया में यूजुअली मैंने देखा है आपको प्रोडक्ट्स ज़्यादा सस्ते ही मिलेंगे और क्यू आर टी भी मिलेंगे। दूसरी चीज़ दोस्तों, लैपटॉप में कभी हो सकता है कि यहाँ पे आके कोई दिक्कत परेशानी शायद आपको आ जाए, तो क्योंकि यहाँ पे रिपेयर भी महंगी है, महंगी कंट्री है, तो आप एक छोटी सी लैपटॉप रिपेयरिंग किट भी अपने साथ ज़रूर लाएं। तो इससे मान लीजिए कि कभी नॉर्मल आपको माइनर सर्विस टाइप खुद ही करनी पड़ी तो वो आप खुद ही कर लेंगे। एक छोटा सा की लॉक आप अपने साथ लेके आएँ। ये मान लीजिए आपको अपने अब बैग वगैरह छोटी मोटी चीज़ें अगर कहीं लॉक करना होगा तो उसके लिए काम आ जाएगा। हो सकता है कि आपकी फट जाए, जैसे कि आपकी शर्ट वगैरह या पैंट वगैरह कभी फट सकती है, उसके लिए आप ये धागा और सुई वगैरह भी साथ में लाना ज़रूर याद रखें। एक और चीज़ हम बताना चाहेंगे कि आपकी जो चार्जिंग केबल्स है फ़ोन्स वगैरह की, वो भी लाना ज़रूर याद रखें, क्योंकि एक से हो सकता है काम नहीं बने, आप एक्स्ट्रा भी लेके आएँ एक दो। और पावर बैंक भी हो सकता है कि आप आ, कभी कॉलेज वगैरह जा रहे हो, आपकी बैटरी ऐसे तो ड्रेन हो ही रहती है, लेकिन आपकी फ़ोन की भी अगर बैटरी ड्रेन हो जाए तो एक एक्स्ट्रा पावर बैंक लेके आइए। तो दोस्तों एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको लेके ज़रूर आनी है इंडिया से, और वो चीज़ है दोस्तों माइंडसेट। अगर आप वो अपना माइंडसेट कैरी करके नहीं आ रहे इंडिया से तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे आने वाली है। और उसी की हम, उसी माइंडसेट की हम अभी बात कर रहे हैं, और वो माइंडसेट है कि जब आप यहाँ पे आएंगे आपको जेट नहीं मिलने वाला है वॉशरूम में, आपको इसका <laughs> इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अपना माइंडसेट ज़रूर क्लियर करके आएँ यहाँ आने से पहले। तो इसी के साथ दोस्तों हम ये वीडियो ख़त्म कर रहे हैं, और ये चीज़ आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर कोई और हमारे जो दोस्त अ, समझते हैं कि कुछ और चीज़ें भी हैं जो इम्पोर्टेंट है, उसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें। और अगर हमें भी कोई फ्यूचर में कोई भी चीज़ याद आएगी जो ज़रूरी है France आने के लिए या विदेश आने के लिए, वो हम अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, तो आप प्लीज़ उसको भी चेक करना ना भूलें। तो बने रहिए हमारे साथ, और आगे भी हम ऐसे ही वीडियो लेके आते रहेंगे। साथ ही साथ अभी आपकी जो भी प्रोसेसेस France में आने के बाद होंगी उसके ऊपर भी अब हम वीडियोस बनाने वाले हैं in future. So stay tuned, till then good bye.
Bye.
That's okay, that's all.